हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में स्मोकी दही चिकन बनाने की बिल्कुल नई और अनोखी सी रेसिपी। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े की बनती है और बनाने में बिल्कुल आसान है। तो चलिए फिर बिना देर के रेसिपी शुरू कर लेते हैं और सीख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इस चिकन को बनाने के लिए हमें कढ़ाई गरम कर लेनी है और जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाए इसमें वन टीस्पून साबुत ज़ीरा, वन टीस्पून साबुत धनिया, वन टीस्पून इसमें हमें सौंफ डालनी है। ये सारे तीनों मसालों को डालने के बाद में इसमें आधी फूल जावित्री की, तीन चार लौंग और चार पाँच पीस हरी इलायची डालनी है। अभी हमें क्योंकि पैन गरम है इसको हमें अच्छे से भून लेना है इसमें और जैसे ही मसाले तड़कने लगेंगे आप फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा, वरना ज़्यादा मसाले जल जाएंगे और जला हुआ फ्लेवर आ जाएगा। बस हल्का सा इन्हें गरम कर लेना है, इनको रोस्ट कर लेना है और अब मसाले को हमें ग्राइंड कर पाउडर बना लेना है। वापस हमें सेम कढ़ाई गरम कर लेनी है और इसमें हमें तकरीबन दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालना है और जब ये तेल गरम हो जाए तो इसमें तीन यहाँ पे प्याज डाल रही हूँ मैं, तीन मीडियम साइज़ की प्याज को रफली चॉप किया हुआ है मैंने और इस प्याज को मैं हल्का सा ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई कर लेती हूँ इसमें। तो ये देखें यहाँ पे प्याज जो है हल्की हल्की ट्रांसपेरेंट होने लगी है, इसके ऊपर अब गोल्डन ब्राउन सा कलर आना शुरू हो गया है। इसी पॉइंट पे इसमें मैं एक टमाटर इसमें डाल रही हूँ और टमाटर को इसके साथ में भून लूँगी। बस हल्का सा ही हमें भूनना है और जैसे ही टमाटर भुनने लगे इसमें से पानी निकलना शुरू हो जाएगा। इसमें आप हरी मिर्चें डाल दीजिएगा चार पाँच पीस और हरी मिर्चों के साथ में सारी चीज़ों को इकट्ठा मिला लीजिए और दो तीन मिनट तक सारी चीज़ों को इकट्ठा भून लीजिए। अब जब ये भुन सा गया है तो इसको ठंडा कर कर ग्राइंड कर पेस्ट बना लीजिए और वापस से सेम कढ़ाई में हमें सालन बनाने के लिए तेल डालना होगा। तो तकरीबन चार से पाँच बड़े चम्मच तेल गरम कर ली मैंने और इसमें दो से तीन बड़े चम्मच हमने डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। और सबसे पहले अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लेंगे, इसका कलर बदलने तक और इसकी खुशबू जो है बिल्कुल अच्छी सी आने तक तब तक भून लेना है। अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर चला जाना चाहिए, तब तक हमें इसको फ्राई कर लेना है। देखिए अब कलर बदल चुका है, अदरक लहसुन भून कर सौंधी सौंधी खुशबू आ रही है। तो यहाँ पे हम लोग चिकन डालेंगे। तो साढ़े सात सौ ग्राम मैंने चिकन लिया हुआ है और इसमें मैंने दो टीस्पून नमक डाली है। आप यहाँ पे हस्ब ज़रूरत नमक डालिएगा और जितना इस रेसिपी में नमक चाहिए यहीं पे डाल देना है। तो ये डाल दिया मैंने और डालकर इसको अच्छे से मिला ले रही हूँ। इससे चिकन भुन जाएगा और अदरक लहसुन के साथ में भुनेगा तो बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। तो अभी इसका ख़ुद का जूसेस भी निकलता है, चिकन के ख़ुद के मॉइस्चर होते हैं, इसीलिए आप इसको लगातार चार पाँच मिनट तक भूनते रहें। चिकन को भूनते हुए अच्छा खासा चार पाँच मिनट हो गया है, इसका कलर बदल गया है और खुशबू आ रही है भुनने के चिकन की। तो यहाँ पे हम लोग तैयार किया हुआ मसाला पेस्ट डाल देंगे जो कि प्याज, टमाटर और हरे मिर्चों का था। देखिए ये मसाला पेस्ट डालकर मैं इसको लगातार अच्छे से मिला लूँगी। यहाँ पे इसको अच्छे से मिलाना है इसलिए कि चिकन के अंदर ये मसाले का फ्लेवर जाना चाहिए।
अब जब यहाँ पे अच्छे से भून लिया मैंने, इसको ऊपर नीचे कर कर मिला दिया है तो कुछ और भी मसाले इसमें डाले जाते हैं। तो इस पॉइंट पे मैं आपको इसमें मसाले डालना बताऊँगी और इसमें हमें डालना है सबसे पहले हल्दी पाउडर, जो कि मैंने एक तिहाई चम्मच डाली है। साथ में काली मिर्चों का पाउडर आधे छोटे चम्मच डालना है। लाल मिर्चों का पाउडर हमें डालना है एक छोटे चम्मच और कुटी हुई मिर्चें भी हमें इसमें एक छोटे चम्मच डालनी है। प्लस थोड़ा बहुत मिर्चों का जो फ्लेवर है वो हरी मिर्चों से भी आएगा, तो तीखापन आप एडजस्ट कर लीजिएगा। और इसके साथ ही साबुत ज़ीरा हमें एक टीस्पून इसमें डालना है। साबुत ज़ीरा डालने से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, एक बार आप डाल कर देखिएगा। और अब इस मसाले को वापस से हमें अच्छे से मिला देना है और चिकन के साथ में इस मसाले के साथ में भुनाई कर लेनी है। जब चार पाँच मिनट तक अच्छे से भून लिया है तो अब लिड लगाकर हमें इसको भूनना है तीन चार मिनट और। तो फ्लेम मीडियम रहेगी, मीडियम फ्लेम पे इसको हम लोग ढककर कुक करेंगे, जिससे क्या होगा ना कि चिकन अच्छे से मसालों के अंदर जज्ब हो जाएगा मसाला और बहुत अच्छा भुन जाता है। देखिए आप यहाँ पे मसाले के साथ में भुनते हुए तेल सरफेस पे नज़र आने लगा है, तो इसीलिए ढककर कुक करते हैं तो जल्द हो जाता है ये प्रोसेस। और अब जब इस तरह से ये भुन गया तो इसमें हम लोग दही भी ऐड करेंगे, क्योंकि ये दही चिकन है तो मैंने 100 ग्राम इसमें दही डाली है और दही बिल्कुल गाढ़ी फेंट कर डाली है मैंने, ताज़ी है, फ्रेश है, खट्टी नहीं है ज़्यादा। इसके साथ जो हमने अभी मसाला पाउडर बनाकर रखा था वो मसाला पाउडर डाला है, वही गरम मसाला का काम करेगा और इसमें एक्स्ट्रा मसाले हमें नहीं डालने हैं। इसी से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है और ये स्मोकी चिकन बहुत ही मज़े का बनता है। अब देखें दही और ये जो मसाला है इसके साथ में हमें इसको अच्छे से मिलाते हुए वापस से भून लेना है, कुक कर लेना है। अब जैसे हमने दही डाली है इसमें तो दही का खुद का पानी निकलता है, तो उसके साथ में हमें इसको अच्छे से भूनते हुए कुक कर लेना है और दही का पानी सुखा लेना है। तो अभी आपको फ्लेम यहाँ पे लगातार हाई रखनी होगी और हाई फ्लेम पे चिकन को भूनना है। यहाँ पे जितना अच्छे से आप चिकन को भूनेंगे उतना अच्छा चिकन का फ्लेवर होगा और बहुत ही मज़े का ज़बरदस्त सा ये बनकर तैयार होगा। देख सकते हैं आप कि पहले से अब में डिफरेंस आ चुका है और चिकन अच्छा सा भुनकर तैयार हो चुका है। बिल्कुल अच्छे से मैंने भून लिया है, लगातार बीच बीच में चलाती रही हूँ मैं और इसका इस तरह का कलर हो रहा है और तेल वेल जो है वो पूरा सरफेस पे नज़र आने लगा है। तो इसी तरह से मसाले डालकर हम इसको भूनते हैं तो बहुत ही गज़ब का, बहुत ही जायकेदार, बिल्कुल टेस्टी सा बनता है। और ये रेसिपी बिल्कुल यूनिक है फ्रेंड्स, तो आप इस यूनिक स्मोकी चिकन रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से भुन गया है, बिल्कुल कसर बाकी नहीं रही है। चिकन भी हाफ डन हो चुका है, मसाले का फ्लेवर इसके अंदर अंदर तक जा चुका है और बिल्कुल भून कर तैयार हो चुका है। तेल भी सरफेस में नज़र आ गया है। इस टाइम पे इसमें हमें पानी डालना है। तो थोड़ा बहुत मसाला पेस्ट जो बनाया था हमने, उस मसाले का पानी डाला है मैंने आधा कप और थोड़ा नॉर्मल पानी भी डाला है हाफ कप के जितना, तो टोटल एक कप पानी डाली है मैंने। और अब लिड लगाऊँगी और लिड लगाकर इसको सात से आठ मिनट तक हाई फ्लेम पे कुक करूँगी।
क्योंकि चिकन ऑलरेडी पक चुका था, यहाँ पे सात आठ मिनट में ये बहुत अच्छा डन हो जाता है और इसकी ग्रेवी हमें सेट करनी होती है। तो जिस तरह की आपको कंसिस्टेंसी रखनी है उतना रखिए, यहाँ पे मेरा बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब मैं इसको स्मोक का फ्लेवर दे रही हूँ, जिसके लिए यहाँ पे चारकोल बर्न किया था मैंने और ऑयल डाल दिया है और स्मोक क्रिएट हो चुका है। बस इसको तीन चार मिनट रहने दीजिए और इसका धुआँ रहते हुए में इसकी लिड हटा दीजिएगा, वरना ज़्यादातर धुएँ का जो ज़्यादा फ्लेवर आ जाता है तो चिकन कड़वा भी हो जाता है। तो वैसा नहीं हो, इसीलिए आप धुआँ रहते ही इसकी लिड हटा दीजिएगा और यहाँ पे इसको हटा दीजिएगा। अब लास्ट में आपको एक बार स्टर कर लेना है और जैसे ही आप स्टर करेंगे, इसकी लिड उठाएंगे ना, बहुत अच्छी धुएं की खुशबू आने लगेगी। लास्ट में हमें इसको जिंजर जूलियन और थोड़े से हरे धनिए के साथ में गार्निश कर लेना है और ये ज़बरदस्त स्मोकी दही चिकन रेडी हो चुका है या Dhuwa Dahi Chicken बहुत ही गज़ब का बनता है। अगर आपके यहाँ पे मेहमान आ रहे हैं और आपको मेहमानों के लिए कुछ यूनिक सी चिकन रेसिपी बनानी है ना फ्रेंड्स, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो I hope आपको मेरी ये यूनिक सी चिकन दही रेसिपी अच्छी लगी होगी। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें इस चिकन दही रेसिपी को और कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। रोटी से, पराठे से, किसी के साथ भी आप इसको एंजॉय कर सकते हैं या बटर रोटी या तंदूरी नान के साथ में भी इसको खाया जा सकता है। बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और बनाने में बिल्कुल आसान है। कुछ मसाले हैं, थोड़े बहुत सी अरेंजमेंट्स हैं, उनको कर कर आप ये चिकन बना सकते हैं। बहुत ही इजी है और बहुत ही आसान से अच्छी सी बनती है ये रेसिपी। बिल्कुल नई रेसिपी है जो कि मैंने आपके साथ में शेयर करी है, तो इसे आप ट्राई कीजिएगा और कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर से आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की बहुत ही धमाकेदार लेटेस्ट रेसिपीज़ लेकर हाजिर होती रहूँगी मैं। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.